Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि नॉर्मल Spark plug और Iridium spark plug के बीच में क्या डिफरेंस है, क्या सच में Iridium spark plug बेहतर होता है और आपको आपकी गाड़ी की इंजन की कैपेसिटी के हिसाब से इन दोनों में से कौन सा Spark plug यूज करना चाहिए, ये सब आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक कमाल के ऐप के बारे में बताना चाहूंगा। retailers और डीलर्स भाइयों, मैं आप लोगों के लाया हूं एक एक्सक्लूसिव ऐप जिसका नाम है लॉक the deal. ये ऐप Energy और इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का AMAZON है। ये ऐप आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आप अपने फोन नंबर, अपना एरिया का पिन कोड, अपना नाम और अपनी कंपनी के नाम के साथ यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। इसके बाद आप अपने दुकान के लिए सारे प्रोडक्ट्स जैसे कि inverter, battery, automotive battery, electrical appliances और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं। सामान आपके डोर स्टोर पे वो भी डिस्काउंटेड रेट पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट मिल जाएंगे। जैसे कि Energy के ब्रांड्स की बात करें तो यहाँ पे आपको Amaron, Amaze, Exide, Livguard, Livfast, Luminous, Microtek, Okaya और भी अलग अलग ब्रांड के प्रोडक्ट मिल जाएंगे। इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स की बात करें तो सारे बड़े brands Havells, Usha, Bajaj, Crompton, Orient और भी बहुत सारे ब्रांड्स के प्रोडक्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे हर हफ्ते डील्स भी होता है। इस ऐप में एक साथ ऑर्डर करने की जरूरत नहीं है, जितना आपको क्वांटिटी का रिक्वायरमेंट है आप उतना भी ऑर्डर कर सकते हैं। वैसे अगर आप बल्क में ऑर्डर करते हो तो आपको lock the deal, warranty, credit facility और 48 आवर्स में डिलीवरी भी मिल जाएगा। किसी भी तरह की जानकारी के लिए आपको सीधा यहाँ पे एक WhatsApp number दिखाई दे रहा है, वहां पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो खोलिए आप अपनी दुकान लॉक the deal के साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो अभी डाउनलोड जरूर करें। फ्रेंड्स, Spark plug दिखने में तो बहुत छोटा होता है, लेकिन ये जो छोटा सा कंपोनेंट है ये इंजन का एक इंटीग्रल पार्ट होता है। आप देख सकते हो सिलेंडर हेड में आप यहाँ पे देख सकते हो Spark plug लगा हुआ है और जब Spark plug से स्पार्क यानी कि चिंगारी निकलती है, उसके बाद ही इंजन के सिलेंडर के अंदर में हवा और पेट्रोल का कंप्रेस्ड मिक्सचर जलता है, उसका इग्निशन होता है, कंबसन स्ट्रोक होता है और इंजन पावर प्रोड्यूस करती है, जिससे हमारी गाड़ियां चल पाती है। अब अगर कभी ऐसा हो जाए कि Spark plug से स्पार्क निकले ही नहीं तो इंजन स्टार्ट ही नहीं होगा। कभी कई बार ऐसा भी हो जाता है कि Spark plug से जो स्पार्क है वो कुछ कुछ टाइम पे निकलता है, कुछ टाइम पे नहीं निकलता और इस वजह से इंजन का जो पावर आउटपुट है, जो परफॉर्मेंस है, जो एफिशिएंसी है, जो माइलेज है, इन सब में बुरा प्रभाव पड़ता है। तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि जब इंजन ऑपरेशन में होता है, जब हमारी गाड़ी का इंजन ऑन होता है, उस वक्त इस Spark plug के ऊपर में लगातार फिजिकल, केमिकल, थर्मल अटैक होते रहता है। Spark plug के ऊपर में कोरोसिव गैसेस का 200 डिग्री सेल्सियस पे इलेक्ट्रिकल अटैक होता है। इसके साथ ही पिस्टन के द्वारा Spark plug के ऊपर में 2000 पाउंड्स पर स्क्वायर इंच यानी कि 2000 PSI पे क्रशिंग प्रेशर पड़ता है। इसके साथ ही Spark plug के ऊपर में 20,000 वोल्ट्स का इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज भी होता है। इसलिए यह बहुत ज्यादा जरूरी है कि इंजन में लगा हुआ जो Spark plug है वो सही हो, ये सही कंडीशन में हो और ये सही से अपने Function को परफॉर्म कर रहा हो। अब अगर हम लोग नॉर्मल या ऑर्डिनरी Spark plug की बात करें तो वहां पे जो मेटल होता है वो मोस्टली निकेल, आयरन, क्रोमियम या कॉपर मेटल होता है। वहीं दूसरी तरफ जो Iridium spark plug होता है, जैसा कि नाम से ही मालूम चल रहा है कि यहाँ पे Iridium मेटल होता है और ये जो Iridium मेटल होता है वो धरती पे पाया जाने वाला one of the hardest, strongest, precious और rarest मेटल होता है और ये मेटल बाकी के मेटल्स के मुकाबले 6 times harder, 8 times stronger होता है। साथ ही Iridium मेटल 2454 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को विथस्टैंड कर सकता है, उस टेम्परेचर तक भी ये काम कर सकता है। इस टेबल में आप चार अलग अलग factors melting point, strength, electrical resistance और हार्डनेस पे Iridium, प्लैटिनम, निकेल, गोल्ड और सिल्वर का कंपैरिजन देख सकते हो। और आप देख सकते हो कि Iridium बाकी के मेटल्स के मुकाबले मेल्टिंग पॉइंट, स्ट्रेंथ और हार्डनेस में बहुत ज्यादा आगे है। और ये जो चारों ही फैक्टर है ये किसी भी Spark plug को मैन्युफैक्चर करने के लिए और Spark plug को सही से काम करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूं कि जो Iridium spark plug है वो बाकी के Spark plug से कैसे बेहतर है। देखिए, पहला पॉइंट है फायरिंग एफिशिएंसी एंड परफॉर्मेंस। कोई भी मेटल का Spark plug हो वो तभी बेहतर होगा जब जो Spark plug से स्पार्क यानी जो चिंगारी निकल रहा है उस चिंगारी का Ground electrode के साथ जितना कम कॉन्टैक्ट हो। आसान लफ्जों में कहे तो जो Ground electrode है वो जितना ज्यादा पतला होगा, उसका डायमीटर जितना कम होगा, वो Spark plug का परफॉर्मेंस और एफिशिएंसी उतना बेहतर होता है। और जो Iridium spark plug है वहां पे जो Ground electrode है वो 0.4 मिलीमीटर तक हो जाता है, जो कि बाकी के टाइप के Spark plug से बहुत ज्यादा कम है। साथ ही यहां पे जो इलेक्ट्रोड गैप है, जो स्पार्क गैप है, वो भी 0.8 मिलीमीटर होता है, जो कि बाकी के Spark plug से बहुत ज्यादा कम है। और इन सब कारणों से जो Iridium spark plug है वो हाई परफॉर्मेंस bike हो या हाई जब स्पीड में चल रही हो उस टाइम पे बेहतर एफिशिएंसी के साथ और बेहतर परफॉर्मेंस दे पाता है। अगला जो पॉइंट है वो है वोल्टेज। मैं आपको बता दूं कि जो Iridium spark plug है उसको स्पार्क यानी कि चिंगारी निकालने के लिए कम वोल्टेज का जरूरत होता है। यहां पे 3000 से लेकर 5000 वोल्ट्स या जो वोल्टेज है उससे काम चल जाता है, लेकिन बाकी के Spark plug में ऐसा नहीं होता। और कम वोल्टेज की वजह से भी आज के टाइम पे आप देखोगे कि जो हाई परफॉर्मेंस वाली, हाई इंजन वाली जो हमारी बाइक्स है या कार्स है, दूसरी कोई भी गाड़ी है, वहां पे Iridium spark plug को दिया जाता है। अब जो अगला पॉइंट है वो है स्मूदर आइडलिंग। मैं आपको बता दूं कि अगर आपके गाड़ी की इंजन में जो हमारा Iridium spark plug है वो लगा होगा तो आप फील करोगे कि जब आप गाड़ी के इंजन को स्टार्ट करोगे और उसे चलाओगे नहीं, सिर्फ इंजन स्टार्ट रहेगा, यानी कि जो आइडलिंग का पोजीशन है उस टाइम पे जो आइडलिंग होने वाला है वो ज्यादा स्मूदर होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो फ्लेम निकल रहा है वो ज्यादा स्मूदर निकल रहा है और साथ ही यहाँ पे कम वोल्टेज का भी जरूरत होता है। अगला जो पॉइंट है वो है इंप्रूव्ड इंजन परफॉर्मेंस, खास करके मैं यहाँ पे एक्सेलरेशन की बात कर रहा हूँ। अगर आपके गाड़ी में जो Iridium spark plug है वो लगा होगा तो जो एक्सेलरेशन है, खास करके मैं आपको बता दूं कि जीरो से भी आप शुरू से स्टार्ट कर रहे हो उस टाइम पे या आप टॉप स्पीड पे चला रहे हो उस टाइम पे भी जो एक्सेलरेशन है वो बेहतर देखने को मिल जाता है नॉर्मल Spark plug के मुकाबले में। लेकिन जो नॉर्मल Spark plug है वो अगर कम सीसी की गाड़ियां हो वहां पे बहुत ही बेहतर तरीके से एक्सेलरेशन दे पाता है। अगला जो पॉइंट है वो है डिक्रीज्ड फ्यूल कंजम्पशन। मैं आपको बता दूं ये कैसे होता है। चूंकि जो Spark plug Iridium वाला है उसकी एफिशिएंसी बेहतर होती है और हमेशा Spark plug निकल पाता है, इसलिए यहाँ पे मिस फायर का प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलता है या बहुत ही कम देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे जो कंबशन है यानी कि जो पेट्रोल का जलना हो रहा है वो कंप्लीट होता है, क्लीन होता है, प्रॉपर होता है, फ्यूल का वेस्टेज नहीं होता है। जितना पेट्रोल जलता है उससे इंजन को पावर मिल जाता है और यही सब कारणों से जो फ्यूल का कंजम्पशन है, जो फ्यूल की एफिशिएंसी है वो बेहतर हो जाती है और माइलेज भी बेहतर हो जाता है। अब अगर हम लोग बात करें कि लाइफ स्पैन और ड्यूरेबिलिटी की, तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा Iridium spark plug है उसका लाइफ बाकी के Spark plug से ज़्यादा होता है। जहां बाकी का Spark plug अराउंड 15,000, 20,000, 22,000 किलोमीटर तक ही चलता है। खास करके scooter की बात करें तो वहां पे तो कंपनीज रिकमेंड करती है कि नॉर्मल Spark plug को 12,000 में ही चेंज कर देना चाहिए, लेकिन जो Iridium spark plug है उसका लाइफ आराम से अराउंड 1 लाख किलोमीटर तक होता है। अलग अलग कंपनीज के ऊपर में डिपेंड करता है, बहुत सारे कंपनीज का तो Spark plug जो Iridium वाला है वो 1.5 लाख किलोमीटर तक भी चल जाता है। अब अगर हम लोग प्राइस की बात करें तो प्राइस में दोनों ही टाइप के Spark plug में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। नॉर्मल वाला आपको 100 से लेकर 200 रुपए के आसपास मिल जाता है, बहुत सारा तो 60-80 रुपए में भी मिल जाएगा, लेकिन मिनिमम आपको Iridium spark plug के लिए 600 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। 600 से लेकर 1000 रुपए तक इसका प्राइस रेंज होता है, लेकिन कई बार ये 2000, 2500 तक भी चला जाता है। तो Iridium spark plug महंगा होता है। अब मेन सवाल के ऊपर में आते हैं कि क्या आपको आपकी गाड़ी की इंजन में नॉर्मल या फिर Iridium कौन सा Spark plug यूज करना चाहिए। इसका जवाब आपको मिलेगा जो गाड़ी के साथ ऑनर बुक, जो सर्विस मैनुअल होता है वहां पे ये लिखा हुआ होता है, आपको यहां पे चेक करना पड़ेगा। मेरे bike में दिया गया है कि मुझे NGKLMAR8J-9E इस जो कोड है उसका Spark plug यूज करना चाहिए। हर गाड़ी के लिए जो कोड है वो अलग अलग होता है, तो आपको वो जरूर चेक कर लेना चाहिए, उसके बाद ही आपको Spark plug को चुनना चाहिए। आप इसे ऑफलाइन भी खरीद सकते हो या फिर ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। ऐसा नहीं कि आपके पास 100-125 सीसी का bike है और वहां पे आप Iridium लगा दो, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा। जो आपकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने आपको कोड बताया है उस कोड का ही आपको Spark plug यूज करना चाहिए, उससे ही आपको बेहतर परफॉर्मेंस और माइलेज वगैरह देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था एक डिटेल वीडियो नॉर्मल और Iridium spark plug के ऊपर में। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.